कृशी मंत्री कमल पटेल ने राहुल गांधी पर निशाना साथती हुए कहा कि राहुल गांधी जिस तरह से पूर्व केंद्री मंत्री कमलनाथ का नाम ले रहे हैं और साउंड को लेकर बात कर रहे हैं उससे लगता है राहुल शहजादा है और कमलनाथ गुलाम है कमल पटेल पटेल ने कहा राहुल गांधी में कोई संसकार नहीं है कि मुझे लगता है कि राहुल गांधी में कोई संसकार नहीं है राहुल गांधी भूल गए कि कमलनाथ मद्यपदेश के पूर्व मुख्य मंत्री पूर्व केंद्री मंत्री और उनके पिताजी की अम्र से बड़े हैं साथ ही जिन्होंने आपकी दादी के साथ काम किया है जिस प्रकार आप उनका नाम लेकर सीड़े बोल रहे हैं इससे लगता है कि आप शहजादा और कमलनाथ गुलाम हैं उन्होंने कहा कि राउल गांधी के इस तरह के बरताओं से लगता है कि कारकरताओं को तो छोड़ो नेताओं का यह हाल है और कॉंगरेस में इनकी क्या इज़त है उसके बाद जो देश में बेरोद का रही है Kamal, there's some interference taking place here Kamal, there's some interference taking place here I answered your question I'll just, Jai Ram, give me a second Jai Ram, give me a second Jai Ram, give me a second I answered your question ये रावल गानी जी है, ये Kamal नाजी बेढ़े माजूने उन्पत्कार वारता ले रहा है बीच में कई सावन में घड़बड़ी आई तो Kamal नाजी को जिस प्रकार उन्होंने बोला है इससे लगता है कि रावल गान्दी में कोई संसकार नहीं है रावल गान्दी जी ये मंत्य प्रदेश के पूर मुख्य मंत्री है केंद्री मंत्री है आपके पिताजी से भी उपर उम्र में बड़े हैं आपकी दादी के साथ काम किया है और आप उनको जिस प्रकार बोल रहा है नाम लेके सीधे इससे ये लगता है कि आप सहजादा है और वो आपके गुलाम है कमल पटेल ने कमलनात को सला देते हुए कहा कि अगर आपके अंदर थोड़ा बहुत भी स्वाविमान बचा है तो आपको तत्काल कॉंग्रेश छोड़ देनी चाहिए राहुल गांधी के निरत्वत में काम नहीं करना चाहिए जिस प्रकार आपकी बेज़जिती की गई इस पर मेरा मानना है कि पूरे मध्य बदेश के कॉंग्रेश कारकरताओं और मध्य बदेश के पूर्व मुख्यमंत्री की बेज़जिती है राहुल गांधी का ये करते असाहिनी है जिसकी हम निंदा करते हैं वो खबरे जो आपके काम की है वो खबरे जो आपके लिए जरूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक मिश्लेश हम करते हैं सट्यका अनवेशा दखल नियूज आपके हक्त में आप देख रहे हैं दखल नियूज